तस्वीरे दारकरताओं के बीच किस तना से धक्का मुक्की भी होती हुए आप नज़र आ रही है और इन लम्हों को कुछ लोग कैमरे में क्यात करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं अपने अपने मोबाइल से यह तस्वीरे आप देखे रहे हैं राहुल गांधी क्योंकि आप राय बरे उत्तर प्रदेश में क्योंकि इस बार समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस मिलकर चुना बट रही है गजबंधन के प्रत्याशियों को उतारा गया है राहुल गांधी कॉंग्रेस की तरफ से उम्मीद्वार है यहाँ पर आप देखे समाजवादी पार्टी के भी जंड की आखरी तारीख है इस नामांकन को यादगार बनाने के लिए कारकरताओं का जोश उनका उत्साहाब देखिए खास तैयारियां की गई है राहुल गांधी का काफिला यहाँ पर पहुंच गया है और कुछी तेर में वो परचा दाखिल करेंगे उनके साथ मासोनिया की चुनाव लड़ने को लेका इस बात है कि बीजेए लगतार तंस कस रहे है क्या मेठी छोड़कर राहुल गांधी के लिए सेफ है यह तमाम कैलकुलेशन की गई थी पार्टी नेताओं की और से जिसके बाद रातो रात यह फैसला हुआ कि आमेठी नहीं राय बर्यली से राहूल गांधी को चुनाव लडाया चाहे तो कॉंग्रस के दफ्तर पहुंचे है राहूल गांधी और ये तस्वीरे आप देख रहे हैं राहूल गांधी का इंतजार उनके साथ है कि आला कि बीजेपी ने दिनेश प्रताप सिंग को चुनावी मैदान में उता रहा है देखना दिल्चस्क होगा कि कि इतना कि चैलेंजिंग होगा राहूल गांधी के लिहाज से जीत पाना दिनेश प्रताप सिंग तूकि इससे पहले सोनिया गांधी के खलाब चुके हैं अमेठी में जैसे कॉंग्रेस के किले को स्मृती रानी ने ध्वस्त किया वैसी ही उमीद दिनेश प्रताप सिंग से भी बीजेपी राय बरेली में कर रही है कॉंग्रेस का गड़ परमपरागत सीट राय बरेली जहां से राहूल गांधी को चुनावी मैदान में उतारा गया पर्चा दाखिर करने के लिए राहूल गांधी मुचे हैं और शक्तिप्रदर्शन एक तरीके से कॉंग्रेस कर रही कि समार्जवावी पार्टी के भी समर्थक कारकरता राहूल गांधी को सपोर्ट करने के लिए राय बरेली पंचे है tutto ये तस्वीरे आप देख रहे हैं हाथों में बैनर, पोस्टर, जंडे लेकर तमाम कारिक्रकाओं का हुजू राहुल गांधी के स्वागत के लिए यहाँ पर उम्रा है इससे पहले कि शोरिलाल शर्मा अमेठी से पर्चा भर चुके हैं स्मृती रानी के खिलाफ चुनावी मैदान में उत्रे हैं कॉंग्रेस के भरों से मंध है, इमांदार नेता के तौर पर छवी है, जंता के बीच रहते हैं राइबरेलिय अमेठी दोनों की जगा पर कॉंग्रेस की चुनाव की जिम्मेदारी वो संभालते रहे हैं और अब कॉंग्रेस उनके चुनाव की जिम्मेदारी संभाल रही है, प्रियांका गांधी ने भी इस बात को दोहराया और जंता से सपोर्ट मांगा और दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं, तीव स्क्रीन पर हम आपको लगलग तस्वीरे दिखा रहे हैं वो चार बड़े चहरे, दोनों सीटों पर जिनका दिल्चस्प मुकाबला है, और ये राइबरेली की जंग, राहुल गांधी वर्सेस दिनेश प्रताप से, कॉंग्रेस का ये मानना है, कि राहुल गांधी यहां से जीत हासिल करेंगे, सोनिया गांधी की तर्ष पर, क्यों मुकाबला इंट्रस्टिंग हो गया है, और कारकरताओं का जोश किस तरह से हाई है, आप देख रहे हैं, गांधी परिवार के ही किसी सदर से को अमेठी से भी कारकरता चिनाव लड़वाना चाहते थे, हाला कि ऐसा हुआ नहीं, लेकिन किशोरी लाल शर्मा को चिनावी और हर मुश्किल का सामना करेंगे, महनत करेंगे, जीत हासल करेंगे कॉंगरिस के लिए, इधर राइबरेली में शक्ति प्रदर्शन कॉंगरिस का आप देख रहे हैं, तस्वीरों के जरिए, सुभा से ही ऐसी ही भीड राइबरेली में कॉंगरिस दफ्तर के बाहर देखी जा रही है और जैसे ही राहुल गांधी आपर पहुंचे हैं उत्साहा और जादा बढ़ चुका है राहूल गांधी के नामांकन दाखिल करने के दोरान की ये तस्वीरे आप देख रहे हैं उनका उत्साहा बढ़ाने के लिए तमाम कारेकरता यहां पर पहुंचे हैं राहूल गांधी जब उनके बीच पहुंचे उस दोरान लोग उनकी तस्वीरे लेते हुए दिखाई दिये अब पर्चा दाखिल करने वाले हैं कुछ इक्षनों में राहूल गांधी सोनिय गांधी, प्रियांका गांधी, रोबर्ट वॉड्राब, मलिकार जुन खड़ गे ये तमाम बड़े चुहरे कॉंग्रिस के जो राहूल गांधी की नामांकन के दोरान उनके साथ मौझूद रहेंगे कई तरह की चर्चाएं हो रहे हैं, ये भी सवाल पूछा जा रहा है कि अमेठी आखिर क्यों राहूल गांधी ने छोड़ दिया, राय बरेली ही क्यों चुना है कॉंग्रिस के नेता डिफेंड कर रहे हैं, लेकिन बीजेपी के नेता जरूर तंजकस रहे हैं कि राहूल गांधी डर गए हैं, अमेठी क्योंकि चुनाव से पहले वो गए नहीं केवल दो बार, पाँच सालों में राहूल गांधी ने अमेठी की जनता की बात सुनी, लेकिन स्मृति रानी क्योंकि लगतार वहाँ पर डटी हुई हैं, और जनता की हर एक समस्या का समाधान वो खुद करती हैं केंद्रे मांत्री और सांसद होने का भी फायदा उनको मिलता है वहाँ के विकास कराने के लिए ऐसे में स्मृति रानी से मुकाबला किशोरी लाल शर्मा का होगा, हाला कि समर्थक उमीद कर रहे थे कि ये मुकाबला राहुल गांधी अगर आते तो और जादा दल्चस्प होता कड़ा होता अब राय ब्रेली राहुल गांधी ने चुना है ये भी खबरे हैं कि राहुल गांधी नहीं मान रहे थे लेकिन उन्हें मनाया गया है पार्टी के बड़े नेताओं की और से मंथन हुआ हाला कि गेंध मलिकार जुन खडगे के पाले में डाल दी गई थी कि वही तैक करेंगे कि आखिर कौन होगा प्रत्याशी कहां से चुनाव लड़ेंग राहूल गांधी वाइनार्ड में इस बार मुकाबला टफ लग रहा है ऐसी भी खबरे हैं और इसलिए रायबरेली राहूल गांधी के लिए सेफ सीट मानी जा रही है